Hello friend, welcome back my YouTube channel Roshani ki pathshala. तो आज के इस वीडियो में हम देखेंगे छत्तीसगढ़ राज्य सहकारी बैंक भर्ती परीक्षा 2023 का प्रैक्टिस सेट 9। अगर आपने प्रीवियस क्लासेस नहीं देखा है तो जाकर प्लेलिस्ट में जरूर देख लीजिएगा। छत्तीसगढ़ राज्य सहकारी बैंक भर्ती परीक्षा के नाम पर प्लेलिस्ट बना हुआ है, आप जाकर ज़रूर विजिट करिए। तो इसमें हम देखेंगे प्रैक्टिस सेट 9 में chhattisgarh gk, Chhattisgarh current affair gk, banking gk plus all India gk question हम देखेंगे इससे, ठीक है। टॉप 50 आईएमपी क्वेश्चन हम देखेंगे इससे रिलेटेड, ठीक है। अभी जो हाल ही में एग्ज़ाम हुआ था हैंडपम्प टेक्नीशियन का, उसमें जो है करंट अफेयर से बहुत ज़्यादा क्वेश्चन पूछे गए थे, ठीक है। तो करंट अफेयर भी जो है आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है, सिलेबस में दिया हुआ है, ठीक है। तो इससे क्वेश्चन पूछे जाएंगे। अगर आप मेरे चैनल में पहली बार आए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करिए, साथ ही बेल आइकन को प्रेस कीजिए ताकि आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिले। वीडियो पसंद आए तो लाइक ज़रूर करिएगा और अपने दोस्तों में ज़रूर शेयर करिएगा। पहला क्वेश्चन हम देख लेते हैं। छत्तीसगढ़ में परगना पद्धति का जन्मदाता था, तो विट्ठल दिनकर जी थे परगना पद्धति के जन्मदाता। छत्तीसगढ़ के लिए नियुक्त होने वाला प्रथम ब्रिटिश अधीक्षक था, तो छत्तीसगढ़ के लिए नियुक्त होने वाला प्रथम ब्रिटिश अधीक्षक कौन था? कैप्टन एडमंड। छत्तीसगढ़ में देवपाल मोची ने कहाँ पर नारायण मंदिर स्थापित करवाया? तो छत्तीसगढ़ में देवपाल मोची ने जो है खल्लारी में नारायण मंदिर स्थापित करवाया था। कलचुरियों के बाद किसने छत्तीसगढ़ की सत्ता संभाली? तो कलचुरियों के बाद जो है मराठों ने सत्ता संभाली थी छत्तीसगढ़ की। छत्तीसगढ़ का ब्रिटिश साम्राज्य में विलय हुआ, तो छत्तीसगढ़ जो है ब्रिटिश साम्राज्य में कब विलय हुआ था? अठारह सौ चौवन ईस्वी में विलय हुआ था। छत्तीसगढ़ का प्रथम शहीद सेनानी कौन था? तो छत्तीसगढ़ का प्रथम शहीद सेनानी जो है वीर नारायण सिंह थे। किसे छत्तीसगढ़ का मंगल पांडे कहा जाता है? जो छत्तीसगढ़ का मंगल पांडे जो है, तो छत्तीसगढ़ का मंगल पांडे जो है हनुमान सिंह को कहा जाता है। छत्तीसगढ़ में राष्ट्रीय जागरण के अग्रदूत थे, तो छत्तीसगढ़ के राष्ट्रीय जागरण के अग्रदूत कौन थे? पंडित सुंदरलाल शर्मा जी थे। छत्तीसगढ़ को एक स्वतंत्र संभाग का दर्जा मिला, तो छत्तीसगढ़ को एक स्वतंत्र संभाग का दर्जा कब मिला था? अठारह सौ बासठ ईस्वी में मिला था। सरगुजा रियासत को किस वर्ष छत्तीसगढ़ में शामिल किया गया? तो सरगुजा रियासत को जो है 1906 ईस्वी में जो है छत्तीसगढ़ में शामिल किया गया था सरगुजा रियासत को। छत्तीसगढ़ में छत्तीसगढ़ के किन क्षेत्रों में नरबलि की प्रथा प्रचलित थी? तो छत्तीसगढ़ के बस्तर और करोंद क्षेत्र में जो है छत्तीसगढ़ के नरबलि की प्रथा प्रचलित थी, ठीक है। उसके बाद जो है बंद कर दिया गया था। नेक्स्ट हम देख लेते हैं छत्तीसगढ़ में त्याग मूर्ति की उपाधि किसे दी गई? तो छत्तीसगढ़ में त्याग मूर्ति की उपाधि जो है ठाकुर प्यारेलाल सिंह को दी गई। छत्तीसगढ़ में गांधी जी हरिजन यात्रा कब हुई थी? तो छत्तीसगढ़ में गांधी जी हरिजन यात्रा जो है नवंबर 1933 ईस्वी में हुई थी। छत्तीसगढ़ किस राज्य के साथ न्यूनतम लंबी सीमा बनाता है? तो छत्तीसगढ़ जो है आंध्र प्रदेश के साथ न्यूनतम सीमा बनाता है, जबकि लंबी सीमा जो है यानी कि सर्वाधिक सीमा उड़ीसा के साथ बनाता है। किस जिले को विभाजित कर नारायणपुर जिला बनाया गया? तो बस्तर जिला से जो है विभाजित कर नारायणपुर जिला बनाया गया। किस संवैधानिक संशोधन अधिनियम द्वारा असम के कुछ क्षेत्रों को मिलाकर मेघालय राज्य बनाने का प्रावधान किया गया? तो बाईसवां संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ उनहत्तर को जो है द्वारा असम के कुछ क्षेत्रों को मिलाकर मेघालय राज्य बनाने का प्रावधान किया गया। किस केंद्र शासित प्रदेश में प्रशासन के लिए लेफ्टिनेंट गवर्नर नियुक्त नहीं किए जाते हैं? तो दादर और नगर हवेली केंद्र शासित प्रदेश जो कि नया केंद्र शासित प्रदेश है, ठीक है, इसके प्रशासन के लिए जो है लेफ्टिनेंट गवर्नर नियुक्त नहीं किए जाते हैं, बाकी केंद्र शासित प्रदेश में जो है वो नियुक्त किए जाते हैं। किस राज्य में विधायी उद्देश्य के लिए विधान परिषद है? तो कर्नाटक राज्य में जो है विधायी उद्देश्य के लिए विधान परिषद है। निम्न आईएएस अधिकारियों में से कौन भारत सरकार का प्रमुख प्रशासकीय अधिकारी होता है? तो कैबिनेट सचिव जो है प्रमुख प्रशासकीय अधिकारी होता है। सामान्य परिस्थितियों में एक नगर निगम में प्रशासनिक अधिकार मुख्यतः किसके पास होता है? तो नगर आयुक्त के पास होता है। मध्य प्रदेश की किस दिशा की ओर छत्तीसगढ़ राज्य स्थित है? तो दक्षिण पूर्व में जो है, दक्षिण पूर्व मध्य प्रदेश की दिशा में जो है छत्तीसगढ़ राज्य स्थित है। कौन सा खनिज छत्तीसगढ़ राज्य में उपलब्ध नहीं है? तो छत्तीसगढ़ में कौन सा खनिज उपलब्ध नहीं है? देखो, कोयला, लोह अयस्क और बॉक्साइट, ये जो है तीनों छत्तीसगढ़ में पाए जाते हैं, लेकिन मैग्नीज नहीं पाया जाता है। नेक्स्ट हम देख लेते हैं निम्न में से कौन सा जलप्रपात छत्तीसगढ़ राज्य में सबसे ऊंचा जलप्रपात है? तो तीरथगढ़ जलप्रपात जो है सबसे ऊंचा जलप्रपात है, जबकि सबसे बड़ा जलप्रपात चित्रकूट जलप्रपात है। नेक्स्ट हम देख लेते हैं एक मिनट, हाँ चलो। कौन सा औद्योगिक विकास केंद्र छत्तीसगढ़ राज्य में सबसे अधिक विस्तृत है? तो सिलतरा औद्योगिक विकास केंद्र जो है छत्तीसगढ़ राज्य में सबसे विस्तृत है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, छत्तीसगढ़ राज्य में स्थित राष्ट्रीय विधि विश्वविद्यालय यानी कि नेशनल लॉ यूनिवर्सिटी इनके, इनमें से किन के नाम पर है? तो राष्ट्रीय विधि विश्वविद्यालय जो है हिदायतुल्लाह के नाम पर है। इनमें से कौन राष्ट्रीयकृत बैंक नहीं है? तो राष्ट्रीयकृत बैंक कौन सा नहीं है? साउथ इंडियन बैंक नहीं है। साउथ इंडियन बैंक एक जो है निजी बैंक है और आरबीआई अधिनियम के तहत जो है 1946 में केरल में स्थापित किया गया था साउथ इंडियन बैंक को। नेक्स्ट हम देख लेते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा भारत में विकास बैंक का उदाहरण नहीं है? तो विकास बैंक का उदाहरण जो है भारत में इंडियन ओवरसीज बैंक नहीं है, ठीक है। और राज्य वित्तीय निगम, भारतीय औद्योगिक विकास बैंक और भारतीय औद्योगिक वित्त निगम, ये जो है भारत में विकास बैंक का उदाहरण है। और भी बैंक है जैसे कि भारतीय औद्योगिक वित्त निगम है, है ना, जिसको I F C I कहा जाता है, और राज्य वित्त निगम एस एफ सी कहा जाता है उसको शॉर्ट फॉर्म में, और भारतीय औद्योगिक विकास बैंक जिसको कहा जाता है I D B I, ठीक है, और भारतीय औद्योगिक ऋण और निवेश निगम जिसको कहा जाता है आई सी आई सी आई बैंक, और यूनिट ट्रस्ट ऑफ इंडिया, ठीक है, जो कि भारत का सबसे, जो कि भारत का सबसे बड़ा म्यूचुअल फंड निवेश है, ठीक है, कौन सा? Union trust of India. Next हम देख लेते हैं किस प्रकार की जमा राशियों पर सबसे अधिक ब्याज मिलता है। तो किस प्रकार की जमा राशियों पर सबसे अधिक ब्याज मिलता है? सावधि, सावधि जमा, ठीक है। सावधि जमा वो होता है जिसमें जमा राशि को एक निश्चित अवधि के लिए जो है जमा करवाया जाता है, जैसे कि अवधि सात दिन का भी हो सकता है और दस साल का भी हो सकता है, उसमें जो है सबसे अधिक ब्याज मिलता है। नेक्स्ट हम देख लेते हैं किस समिति की सिफारिश के माध्यम से खातों में नामांकन की सुविधा उपलब्ध कराई गई। तो तलवार समिति के द्वारा जो है माध्यम से खातों में नामांकन की सुविधा उपलब्ध कराई गई थी। नेक्स्ट हम देख लेते हैं एक्सिम बैंक का पूर्ण रूप क्या है। तो एक्सिम बैंक का पूर्ण रूप है भारतीय निर्यात आयात बैंक, ठीक है। इसका जो है डिटेल से मैंने प्रीवियस वीडियो में बताया है, आप, आप, आप अगर नहीं देखना नहीं देखा है आपने क्लासेस, प्रीवियस क्लासेस, तो जाकर आप प्लेलिस्ट में ज़रूर देख लीजिएगा।
यूको बैंक का मुख्यालय खालिस्तान में स्थित है। तो यूको बैंक का मुख्यालय कहाँ पर स्थित है? कोलकाता में स्थित है, ठीक है, यूको बैंक का मुख्यालय घनश्याम दास बिरला द्वारा जो है सन 1940 में कोलकाता में स्थापित किया गया था और जो है भारत का एक प्रमुख सरकारी स्वामित्व वाला वाणिज्यिक बैंक है यूको बैंक। नेक्स्ट हम देख लेते हैं निम्नलिखित में से किस संगठन से लोकपाल योजना जारी की। तो इसका राइट आंसर है भारतीय रिजर्व बैंक में जो है कि संगठन ने जो है लोकपाल योजना जारी की थी। नेक्स्ट हम देख लेते हैं बैंकिंग एवं वित्त के क्षेत्र में निम्नलिखित में से किस शब्द का प्रयोग किया जाता है? तो एक्रूड इंटरेस्ट शब्द का जो है प्रयोग किया जाता है बैंकिंग और वित्त के क्षेत्र में। बैंकिंग के क्षेत्र में निम्नलिखित में से कौन सा शब्द प्रयोग होता है? तो अकाउंट शब्द जो है प्रयोग होता है, ठीक है। बाकी एंट्रोपी, विस्कोसिटी, प्लाज्मा ये तो साइंस का शब्द है ना, तो अकाउंट शब्द जो है बैंकिंग में प्रयोग होता है। निम्नलिखित में से जापान की कौन सी मुद्रा करेंसी है? तो जापान की मुद्रा क्या है? एन है, ठीक है। नेक्स्ट हम देख लेते हैं विदेशी मुद्रा संबंधी कार्य किस बैंक का है? तो अपतटीय बैंक का होता है विदेशी मुद्रा संबंधी कार्य। नेक्स्ट हम देख लेते हैं देश की सरकार एवं केंद्रीय बैंक द्वारा जारी नोट व सिक्के कौन सी मुद्रा होती है? देश की सरकार और केंद्रीय बैंक द्वारा जो जारी किए जाते हैं नोट और सिक्के, वो जो है वैध मुद्रा होती है। बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज एक का विश्व में कौन सा स्थान है? तो बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज का विश्व में जो है ग्यारहवां स्थान है। भारतीय रुपए के नोट पर कितने भाषाओं में नोट के मूल्य का उल्लेख होता है? तो पंद्रह भाषाओं का उल्लेख होता है। इसको भी मैंने डिटेल से बताया है प्रीवियस वीडियो में। वह ऋण पत्र जिसके धन वापसी की समय सीमा निश्चित हो सके उसे कहा जाता है, तो उसे जो है शोधनीय ऋण पत्र कहा जाता है, जो धन वापसी की समय सीमा निश्चित हो, ठीक है, उसे कहा जाता है शोधनीय ऋण पत्र। भारत में इस्पात संयंत्र के संदर्भ में इनमें से कौन सा युग्म सही है? तो कौन सा युग्म सही है? देखो बोकारो जो है झारखंड में स्थित है, ठीक है, और दुर्गापुर जो है वो पश्चिम बंगाल में स्थित है, ठीक है, दुर्गापुर। और सलेम जो है वो तमिलनाडु में स्थित है, ठीक है। ये जो है इसका सही आंसर है ऑप्शन सी। और राउरकेला ओडिशा में स्थित है, ठीक है। नेक्स्ट हम देख लेते हैं भारत का कौन सा त्रिभुजाकार पठार केंद्र सॉरी क्षेत्र नर्मदा नदी की दक्षिण में स्थित है। तो भारत का जो है त्रिभुजाकार पठार कौन सा है? दक्कन का पठार है, ठीक है, जो कि नर्मदा नदी के दक्षिण में स्थित है। नेक्स्ट हम देख लेते हैं माड़ मिट्टी उत्तर प्रदेश के किस भाग में पाई जाती है। तो माड़ मिट्टी जो है ऐसी मिट्टी होती है जिसमें जो है सिलिका, लोहा, एल्युमिनियम होता है। सिलिका का साठ प्रतिशत होता है, लोहा का पंद्रह प्रतिशत होता है और एल्युमिनियम का पच्चीस प्रतिशत पाया जाता है माड़ मिट्टी में, जो कि दक्षिणी उत्तर प्रदेश में पाया जाता है। नेक्स्ट हम देख लेते हैं कौन सा राज्य म्यांमार के साथ अपनी सीमा साझा नहीं करता है। तो कौन सा राज्य है जो म्यांमार के साथ सीमा साझा नहीं करता है? तो सिक्किम जो है म्यांमार के साथ अपनी सीमा साझा नहीं करता है। सिक्किम जो है भूटान, चीन और नेपाल के साथ अंतर्राष्ट्रीय सीमा साझा करता है, ठीक है, याद रखना। और बाकी अरुणाचल प्रदेश, मिजोरम और मणिपुर, नागालैंड और जो है ये म्यांमार के साथ अंतर्राष्ट्रीय सीमा साझा करते हैं। जैसे कि आप मैप में देख सकते हैं, अरुणाचल प्रदेश, नागालैंड, मणिपुर और मिजोरम ये जो है म्यांमार के साथ अंतर्राष्ट्रीय सीमा साझा कर रहे हैं, है ना, ठीक है। नेक्स्ट हम देख लेते हैं निम्नलिखित में से कौन सी फसल खरीफ फसलों का उदाहरण है। तो खरीफ फसल का उदाहरण कौन सा है? कपास है, ठीक है। कपास जो है पंजाब, हरियाणा, राजस्थान, उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश, गुजरात, महाराष्ट्र, आंध्र प्रदेश, कर्नाटक आदि जिलों में जो है, आदि राज्यों में जो है बोई जाती है, ठीक है। और कपास फसल जो है मानसून यानी कि बारिश की शुरुआत में जो है बोई जाती है, ठीक है। खरीफ फसल है कपास। नेक्स्ट हम देख लेते हैं जोजिला दर्रा किस पर्वत श्रृंखला में स्थित है। तो जोजिला दर्रा किस पर्वत श्रृंखला में स्थित है? तो जोजिला दर्रा जो है जास्कर श्रृंखला में स्थित है। जोजिला दर्रा केंद्र शासित प्रदेश लद्दाख की जास्कर श्रृंखला में आते हैं, ठीक है। श्रीलंका से लेह जाने वाली जो सड़क है यानी कि सड़क मार्ग इसी दर्रे से होकर गुजरती है, यानी कि जोजिला दर्रे से होकर गुजरती है श्रीनगर से लेह जाने वाली सड़क, ठीक है। नेक्स्ट हम देख लेते हैं सतलज नदी किस दर्रे से होकर भारत में प्रवेश करती है। सतलज नदी के बारे में जो है एक सेपरेट वीडियो बनाया हुआ है जिसको डिटेल से समझाया गया है। इसकी पांच सहायक नदियां हैं और कहाँ से कहाँ होकर गुजरती है। जितनी भी सतलज नदी, सतलज नदी से क्वेश्चन पूछे ही जाते हैं, ठीक है। तो इससे जो है डिटेल वीडियो बनाया गया है, वो भी आकर जो है आप प्लेलिस्ट में जाकर देख सकते हैं। और इससे संबंधित जो है और भी क्वेश्चन मैंने सॉल्व करवाया है जो कि छत्तीसगढ़ राज्य सहकारी बैंक भर्ती परीक्षा के लिए, ठीक है, अलग से। तो आप जाकर प्लेलिस्ट में ज़रूर देख लीजिएगा। जितने भी प्रैक्टिस सेट मैंने करवाए हैं सारे देख लीजिएगा, सारे क्वेश्चन जो हैं इम्पॉर्टेंट है, इससे क्वेश्चन पूछे जाएंगे, ठीक है। तो सतलज नदी जो है किस दर्रे से होकर भारत में प्रवेश करती है? तो सतलज नदी जो है शिपकिला दर्रे से होकर भारत में प्रवेश करती है, ठीक है। सतलज नदी तिब्बत में जो कि मानसरोवर झील के पास से बोखरचू नामक हिमनद से निकलती है, ठीक है। और अभी मैं बता देती हूँ एक बार फिर, जो कि भारत में दमचौक नामक स्थान से होकर वो एंटर करती है भारत में शिपकिला दर्रे से होकर, ठीक है। जो कि इसकी पांच सहायक नदियाँ कौन कौन सी हैं? झेलम, चिनाब, रावी, सतलज और व्यास, ठीक है। ये जो है पांच सहायक नदियाँ हैं जो पाकिस्तान में जाकर मिलती हैं और ये पांचों नदियाँ सिंधु नदी के साथ मिलकर अंत में वो कराची से होते हुए वो अरब सागर में जाकर गिरती है, ठीक है। तो नेक्स्ट हम देख लेते हैं, और हाल ही में सतलज नदी पर जो है अभी पाकिस्तान और भारत का एक बैठक हुआ था, ठीक है। नेक्स्ट हम देख लेते हैं उड़ीसा में लौह अयस्क कहाँ स्थित है? तो लौह अयस्क कहाँ पर स्थित है उड़ीसा में? मयूरभंज जिला और केंदुझर जिला में स्थित है उड़ीसा में लौह अयस्क, ठीक है। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन सी। खालिस्तान पृथ्वी के चुंबकीय क्षेत्र के लिए जिम्मेदार है। तो बाहरी कोर जो है पृथ्वी के चुंबकीय क्षेत्र के लिए जिम्मेदार है। कोर को दो परतों में विभाजित किया गया है, ठीक है। कोर को दो परतों में विभाजित किया गया है। पृथ्वी का तो बहुत सारा लेयर है, है ना, जैसे कि आपको पता ही होगा, ठीक है, ठीक है। एक जो है इंटरनल कोर यानी कि आंतरिक कोर और जो है एक बाहरी कोर यानी कि आउटर कोर, ठीक है, ये, ये जो है। और आंतरिक कोर जो है पृथ्वी का बाहरी कोर जो है तरल अवस्था से है, ठीक है। ये जो आउटर कोर जो है वो तरल अवस्था में होता है और आंतरिक कोर ठोस अवस्था में होता है। बाहरी कोर जो है मैग्नेटिक फील्ड में जो है प्रदर्शित करता है, ठीक है, चुंबकीय क्षेत्र के लिए जिम्मेदार होता है आउटर कोर। नेक्स्ट हम देख लेते हैं कौन सा राज्य उत्तर पूर्व की सात बहनों का हिस्सा नहीं है। तो इसका राइट आंसर है सिक्किम। सिक्किम जो है पूर्वोत्तर राज्यों में शामिल है, लेकिन मेघालय, अरुणाचल प्रदेश, त्रिपुरा ये सात बहनों का हिस्सा है। जैसे कि आप इमेज में देख सकते हैं, भारत में उत्तर से दक्षिण की ओर सात बहनें हैं, ठीक है। कौन कौन सी? अरुणाचल प्रदेश, असम, मेघालय, त्रिपुरा, नागालैंड, मणिपुर, मिजोरम, ठीक है। ये सात बहनें हैं भारत, यानी कि सा, सात बहन स्टेट हैं, ठीक है, भारत की। तो ये था आज का इम्पोर्टेंट GK क्वेश्चन छत्तीसगढ़ राज्य सहकारी बैंक भर्ती परीक्षा से संबंधित। अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो लाइक ज़रूर करिएगा और अपने दोस्तों में ज़रूर शेयर करिएगा। अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही बेल आइकन को प्रेस कीजिए ताकि आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिले। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में इंपॉर्टेंट GK क्वेश्चन के साथ।